आपके साथ शिकार स्टोग्यूर आप देख रहे हैं विस्टानियूस कुल पॉरिंग भारत में आपका स्वागत है बात करेंगे उन खबरों की जो मीटिया में सुर्ख्या बनी भी हैं तो सबसे पहले बात करेंगे ट्रंप के दौरे की जहां जिस तरह से अमेरिकी राश्ट्रपती डुनार ट्रंप अपनी पत्नी और अपनी बेटी युवांका के साथ भारत के दौरे पर आने वाले हैं एंदबाद में मोचेया स्टेडियम में आएंगे जहां पर केम चो ट्रंप का इकारिकम का इकारिक जिन क्या जाएगा जहां पर उनका स्वादत क्या जाएगा और विर्भिन सांस्कृतिक कारिकम उसे रूबरू होंगे ट्रंप सांस्कृतिक विरासतों को वो देखेंगे क इस तरीके से भारत अपने आपको रिप्रेसेंट करता है जुनेल ट्रॉम् के साबने वही आपको बताब चले कि प्रधान मंत्री नरिंदर मोदी जिस तरह से अड़ी दौरे पर उनका जिस तरह से हाउडी मोदी के नाम से स्वागत किया गया था तो उसी की तर्ज पर भारत तुपी एक इसकायीक्रम काजिन कर रहा है मुटेरास स्टेडियम में होगा ए अधाबाद में जो विश्यू कहा सबसे बड़ा स्टेडियम उस्थित Magic है उस पर वहांपर एक कायिकरम का नामै जहांपकर ट्म्प का बहुत क क्या जाएगा तमां कायेटरम है से पेश जाएंगे जिसे भारत की जो सांसकतिक बिरासत है उनसे रूबर होंगे भारत की जो विभीनता है जो रहता में एकता है ṥ उसकी में सांसकतिकी सन्सकतिक काईका में तो वही अगर बात की जाए आजके अवकारो में जो घब्रे सुन्हे उर्ख्यों में जो स्पेशल सुरक्ष्या शेक्ष्यलिय दी है वह क्या होती है उसके पारे में काफी डिटेइलिंग आपको बता रहे हैं। गातली के बारे बारे मताई कि जो काफिपथी टुर्मप का निकलता है राश्टुक्ती टुक्वाटी डिकलेगा यह काफिले में सबसे आगे रो में चलते हैं जो राश्क्रपती का काफिला निकलता है वही दूसरे नमबर पर होती है रूट कार काफिले के नेतरत्व करने वाली पुलिस की BMW ये कार होती है जो कड़ी सुरक्षा के साथ चलती है राश्क्रपती के काफिले के दूसरी रो पर चलती है वही तीसे नमबर पर होती है lys लेड कार लाश्चमती की कार से आगे चलने वाली सुरक्षा कर्यों से लैस सीवी कार यह होती है जु machine जूर छक्रियों से लैस चलती है किसी प्रकार की पोई अन्मोनी ना मोस Lewis पर पुरी नजर बनाये करते हुए यह कार चलती है वह चोथे नमबर प्रेसिडेंट की जैसे ही यह कार रोती है जिसे एक बहकावी कलिये रखा जाता है कि आगर कोई हमला प ब्रहमित करने के लिए ये कार एक चलती है ये चौथे नमबर पर ग्रोम में चलती है जिससे कि एक बाद बहकावा हो जाए और कणी न कहीं वो चूक जाए पांचवे नमबर पर होती है दबीस्ट वो कार जिसमें प्रेसिडेंट सवार होते हैं इसमें राष्ट पती का बैरूपिया भी मौझूद रहता है तो बीस्ट कार में इस तरीके का एक बहरूपया भी रखा जाता है ताकि प्रसिडेंट के उफार किसी भी तरीके का कोई हमना ना हो पाए बहरूपया भी इसमें पिठाला जाता है और यही मुख्यकार जो होती है जिसमें प्रसिडेंट सवार होते हैं तो वही चटे नंबर पर होती है हाफ बैक शेवरेल में राश्टुपती की सुरक्षा में तैनात क्लोस प्रोटेक्शन ग्रुप के जवान होते हैं इस छटी नंबर कार में वही साथवे नंबर पर जिस तरह से दिया हुआ है वाट टावर विमोट कंट्रोल बंग और हथियारों को रोकने के लिए अगर कोई बर किसी तरीके की कोई एक्टिविटी से भाली है या इसके लिए अब पहले से तयार है ुसकार में रिमोट कंट्रोल बंग और हथियारों को रोकने के लिए यह कोई तरह से तेनात रहती है राश्टुपती की सुरक्षा की है तो वही आज गर नंबर बर होती ह पॉरी एक ट्मोजूर 2 रहती है चार में सिकर्डव मैं कॉइब गटना है इसमें को बाइस दुल आ दाल नुल मिलतु ऊपर जम कोरी के भाइब पेचैनल की सब्स्क्राइब काको तो नहीं जो बतार कोज़ड़नाल गांचिक कोरे सब कमें इसमय हैं कवरेज करती है उस चीज को और पूरी नजर बनाया रखती है कि क्या कुछ एक्टिविटी हो रही है रास्टुपती के दोरे के दोरार बलपल की नजर इस पर बनी रहती है प्रेस की भी वही ग्यावी नंबर पर होती है हजमत यूनिट सेंसर से लेस्टीम जो न्यूक्लियर बायलोजिकल और केमिकल हमले पर प्रतिक्रिया देने में सक्षम है अगर न्यूक्लियर बायलोजिकल हमले पर प्रतिक्रिया देने में सक्षम है इसका सीधे तोर पर मतलब ही है कि अगर किसी भी प्रकाय की कोई घटना या कोई साजिश रची जा रही है आतन क्यों दारा है या हमला वरो द्वारा का किसी प्रकालि कोई साजिश रची जा रही है तो उसके लिए पूरी तनहा से ये हमले को लेकर प्रतिक्रिया देने में सब्षम है कि अगर रिस्पॉंस देगी तुरत अलर्ट कर देगी एक इंपूट देगी जिसे पता चल जाएगा कि क्या कुछ इ बनाने वाले सुरक्षा कर्मियों के टीम इसी में मौझूद रहती है इने दो सपोर्ट बस में जो की राश्टरपती के साथ सुरक्षा घेरा बना कर चलते हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए तो वही इसी के साथ आपको गताते चली कि अमेरिके प्रसिडेंट डोनाल्ड ट लगाता है ऐसे लेकर उनों बोला कि उचे शुरक लगाने में चैंपियन है मारत ऐसा हो पहले भी टिपड़ी भी कर चुके है तो इस तरीके से अमेरिकी प्रसिडेंट डोनाल्ड टॉम में दोरे से पहले उचे शुरक का मुदा भी जरूर इसके साथ उनों का है कि उमीद ह मुदा है वो उठाएंगे जरूर और इसमें शायद वो एक उमीद जता रहे हैं प्रधान मंतरी नरेद्र मोदी से कि शायद यह जो ऊचे शुलक है इसमें कोई रियाय तो बढ़ती जाएगी वही आपको उतार जाएगी एक तरीके से गी अनौप चारिक एक दोरा है प्र अजन पर प्रस्तावित हो सकते हैं और इने पांच करावह में सफसी ज्यादा जो फोकस है वह है सुरक्षा सिक्योर जो लेकर इसमें चर्चा हो सकती है तो इस तरीके के तमाम बिंदू है पांच करार जो कहें जारहे हैं अधाबाद दिली और आग्रा का दोरा है जिसमें तो निकलेंगे अपनी फत्नी और अपनी बेटी के साथ पहुंचेंगे अगर बात आगरा की कीज़ा तो आगरा के ताज महल कर दीदार करने जब पहुंचेंगे ट्रम तो उसके लिए भी सुरक्षा की काफे इंतिजाम किये गए हैं यूपी के स्रीमियों के अधितनाथ में विफगे सुरक्षा को लेकर चपचप़ पर नजटर अखी जा रही है इसंपिके सफाय की जा रही। वही अगर बात कीजào, आगरा की बात का रहा है, तो यमना नदी की सफाइय पर खात धाइन दिया जा रहा है, कि किसी आगरा की कोई गंदगी या कुछ तरीक का नाम नज़र आए, तो इसलिए इसके पूरी सफाइय का धान रखा जा रहा है, वही आपको बता दे चाहिए, आ और ताज का दीदार करेंगे तो पुल मिला कर देखा जाए कि आगरा दिल्ली और एहम्दाबार में पूरी नजर बनाए हुए है प्रशासन पूरी तरह से तैनात है अमेरिकी सेटिलाइट से भी नजर रखी जाएगी पूरे रास्टपती के दौरे को लेकर कि कहां वो जहां उस पर फोकस किया जा रहा है वहीं आपको अतरे चलें अमेरिकी कुलिस Gotta की सुरुक्षा में तैनात होगी यहीं आपको बताथा आ भारत में पूरी तरीकैसे प्रुशासन तयार है वहीं अमेरीकी पुलिस भी ट्रॡुक्षा में तैनात रहेगी Gerald 우리 24 फर्वरी को 7.30 बजे दिल्ली आइरपोर्ट की टेक्निकल एरिया में लेंड करेगा जहां पर कड़े इंतोजाम के गया है सुरक्षा के इसके साथ ही साथ अगर बात दिल्ली की कीजा तो प्रदूशर का जिक्र होना आम सी बात है प्रदूशर को लेकर भी प्रदूशर के बचाने के लिए साथाव को पर इस प्रेच छड़का जा रहा है अगर दिनके सावान इस तर बना रहे हैं ट्रंप के दौरे का खास तौर बड़ता जा रहा है तोटकों पर स्प्रेश ही छड़का जा रहा है धूल बढ़ा रही है अब लगातार जो दूल बढ़ रही है धूल की वज़े से जो प्रधूश्च का इसתर है वह भी बढ़ रहा है CPCB के अनुसार इस समय प्रदूशन की वज़े दूल है हवाओं के साथ उड़ाई धूल की वज़े से PM ट्रेंड बढ़ रहा है सरदिया भी अरिक नहीं है तो खुले में आग लगाने की घट्टाएं कम हो गई है अमेरिकी रास्ट्रपती के संभावित विजिट के अरिया के आसपास 24 घंटे मॉनिटरिंग करने को कहा गया है तो लगातार प्रदूशन को लेकार ही कुई तरह से अलाइट नज़र आ रहे है वही अमेरिकी प्रेसिडेंट डॉनाल ट्रम्प के जो काफिले की बात हमने की थी उसमें जो एक कार मुख के रूप सथी दब बीस्ट उसके लिए कहाँ जाने कि एक करिश्माई कार है सुरक्षा घेरे के बीच ओबीच अरे अमेरिकी रास्ट्रुपती ट्रम्प की लिमोजन वाकर ही खास होती है हाँ रास्ट्रुपती की कार रास्ट्रुपती की कार की बात की जाती है कि क्या को इसके system है, firefighting system है, आसु गैस है, smoke screen मौजूद है, आट इंच मोटे chemical हमने से पूरी तरह से ये सुरक्षी तो तो दबीस्ट रिकार का जिकरस में अच्छा से किया गया है और डिटेलिंग में दिया गया है कि आखर क्या वहती है अमेरिकी प्रेसिदेंट डूनाल ट्रम्प की दबीस्ट जिसे खास तौर पर रास्टुपती के लिए बनाए गया है उसमें वो सारे फीचर्स मौजूद है जो एक रास्टुपती की सुरक्षा के हिए होने चाहिए 112 साल पुरानी डायला बेंच पर बैट कर ताजम नहीं है कर दिदार करेंगे ताजमेह के संटर टेंक पर लगली की बैंच हटभा कर मुगलिया शेनिये के संगर्मर से ताभी कर ये बेंच लगवाई थी जहां जब ताजमहल जब भी पर तक जाते हैं तो वहांपर इस Bencs पर बैट का फोटो लेना नहीं गूलते हैं और जितने भी Celebrities वह के तमाम विदेशनी मेहमान जबाते हैं तो वह हैं इस डाईना Bencs पर बैट का फोटो लेने इसे खुद को रोकने ही पाते हैं ये एक खासियत है ताज महल की भी जहां पर डैना बेंच पर बैट का लोग ताज का दीदार करते हैं और वहाँ पर अपने फोटोस देते हैं इस याद को हमेशा आपने पास लगते हैं वही ताज महल के 500 मीटर में ट्रंप की कार को इजाज़त भी नहीं दी जाएगी इस दोओरान अमेरिका के रास्चूपति ट्रंप की कार दबीस्ट को ताज महल के पानसो मीटर में जाली की जाज़त अब तक नहीं हैं वही सूत्रों के अंसाल मेर्की अफसरों के ग्रह मंत्राले और विदेश मंत्राले में बात चल रहे हैं अधिकारों ने बताया है कि दबीस्ट के लिए स्थाई पास भी जारी कर दिया जाया लेकि गुरुवार रात तक इस पर कोई नेड़न नहीं हो पाया है पर शासन की तयारी बोल्ट कोट से ही ट्रम्प को ताजबहन के गेट तक लेजाने की है तो पूरी तयारी कर ली गई है वही आप यह भी गताया जा रहा है कि जिस तरह से ट्रम्प का दो दिन का यह जो दौरा है तो ऐसे में वह सकता है रागीरों को कुछ परिशारियों का सामना करना पढ़ सकता है कि अगर दो दिन का इतनी कड़ी सुरक्षा के बीच में कड़ी सुरक्षा के पहरे में जब ट्रम्प भारत के दौरे पर आएंगे तो अंदाजा में लगा सते हैं कि ट्राफिक जाएं क पर तो पर पूरी तरह से डाइवर्ट रहेगा सुरक्षा के इंतजाम होंगे तो कुछ परिशारियों का सामना भी करना पढ़ सकता है हला कि अगर ट्राफिक पुलिस टीजिए का रूट डाइवर्शन का प्लान अभी रागीरों तक नहीं पता है कि किस तरही के से रूट निकालना है यह अभी नहीं पता है वहीं आपको पताते कि दस हजार गमने रखे जाएंगे तो एक जो कहते हैं शोभा पढ़ाई जाती है जब हमारे घर में जिस तरह से कोई मेमान आता है अवरा उसको जितना अच्छा सच्छा हम अपने डिप्रेजर्म करते हैं यह हमारी कोशिश होती इसी तरीके से भारत के दोरी पर जब आ रहे हैं डुनाल ट्रॉंप हो तो दस हजार गमने रखे जाएंगे खुबसूर्ती को और अधिक निखारा जाएगा लुटियंस जो समेर नई दिल्ली का बाकी का एडिया भी खुबसूर्ती के मामने में पूरी दिल्ल स्काँ आनि के लिए बख फ्यर्स स नगी दिल्ली के चपपेश को काने का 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 म करें जारा है इसके लिए एंग्मसी के हाट कलचा विभार के साथ साथ हेल्थ डिपार्टमेंट और सिविल इंजिनिर्ग विभाग के भी हजार प्रमचारी दिर्रा काम में चुटे हुए हैं इन रास्तों और इन इलाकों की खुबसूरती को निखानने पर खास तोर पर फोकस किया जा रहा है जहां ट्रंप ठहरेंगे या जिन रास्तों से होकर गुजरेंगे ऐसी सभी जगों को पर खुटबार की किनारे लगी क्यारियों को ठीक क्या जा रहा है नए पौधे और गंबले लगाया जा रहा है गंदगी को अटाया जा रहा है नई मिट्टी खाद और पानी डाला जारा और पेड़ पौदों की धुलाई सफाई चटाई तक की जा रही है इसके लावा खास तरह के विदेशी पूरों के पौदे भी जगए जगए लगाये जा रहे है तो पुल मिलागर देखा जाए ट्रॉम्प के स्वावत के लिए भारत में भी काफी जोज और उत्सा देखने को मिल ला है और ये सभी पेपर्स के जाए जो भी न्यूस पेपर है सभी के सूर्खिया है जिस तरह से राष्ट्रुपती बनने के बाद ट्रॉम्प का भारत का पहला दोरा है और वो पहले भारत दोरे पर जब आ रहे हैं जिस तरह से प्रधान मंत्री नरेंड मोदी का अमेरिका में जिस तरह से रावडी मोदी काइकम के साथ भाव स्वावत किया गया था तो बराबरी से उसी तरज पर स्वावत करने की पूरी तयारी भारत ने भी कर रखी है केम चो ट्रॉम्प का एकम से स्वावत क्या जाएगा ट्रॉम्प का उनकी पत्नी और उनकी बेची का स्वावत क्या जाएगा और पूरी तयारी कर रखी है आगरा में भी यूपी सीम तो कोई भी लापरवाही बर्दाश्ट नहीं की जाएगी और प्रशाथन पूरी तरह से मुस्तेयर नजर आ रहा है कि किसी प्रकार की कोई भी चूक इस तरीके की ना हूँ जिसे कि कहीं से भी भारत की छवी को नुकसान पहुंचे बढ़िए ये भी कहा जा रहा है और देश प्रदानमंत्री भी भी बात होते हैं टरंप से अच्छे रिष्टे हैं और उन्होंने भी जिस तरह से ट्विट किया हैं उन गोला है कि टरंप से जो दोस्ती है वो पूरे विश्य के लिए बहुत ही फायदे मन्द होगी कूर मिला कर देखा जाए तो विदेशी दौरे को लेकर जिस तरह के से अगर विदेशी रिष्टे मजबूत होते हैं तो वाकई यह एक विश्य की ताकत जो है वो विश्य की ताकत मजबूत होती है तो कोई मिलाकर देखा जाए तो ट्रॉम्प और धानमंत्री नरिनमोदी की दोस्ती क्या रंग लाती है यह देखना होगा क कि पार्च करार पर बात होने की संभावना है वही अगर दूसरी प्रमुख खबर की बात की जाए तो भारत में अगर जो प्रमुख खबर इस वक्त जो पुद्दा बना है वो है शाहीन बाग शाहीन बाग में जिस तरह से वारता कारों और प्रदर्शन कारियों के बीच ब सब्सक्राइब कोई भी नुमाइदाद नहीं पहुच रहा है उनसे बात करने के लिए इसे लिगा एक नाराजिय देखने को मिल रही है बातचीत पर एक बात नहीं बनी है की स्वरबरी को शाहीन भाइब मस्तिये कि ग्राफ चले प्रदर्शन में वारता कारों से तीसरे दिन के लिए बात की है आपको ताली की जिस तरीके से केंदर सरकार की चुपी सामने आई थी इसे लेका सुप्रेम को दखल देना पड़ा था शाहीन भाइब के मामले में और वही सुप्रेम कोर्ट ने तीन सदस्य नेउत्य किये कि बातचीत करने के लिए वह जाएंगे और यह यह चाहीन भाइब का इपनी लंबे सामय से जलता आ रहा है इसे रोका जासे है लेकिन वारटा कोई कोई हल नहीं निकल सका है क्योंकि प्रतर्शों कारी अपनी जगह से हटने को तयान नहीं है दो गिनों की वारता के बाद भी शुक्रवार को जम his फिर वारता हुई सुप्रीम कोर्ट द्वारताकार सीनियर वकी संजय हेग्रे और वकी साथना राम चैनल प्रदर्शनकारियों से बातचीत के लिए देशाम शाहिन बात पहुंचे लेकिन उनके द्वारता की गई वारता बे नतीज़ा ही निद्धी कि कयास लगने रगे है कि अब इस पर सुप्रीम कोर्ट ही निड़ा लेगा बतारे कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देश तीन लोगों को वारताकार के लिए निवतिक किया है में सीनियर एड़्ोकेट संजय हेग्रे है तो बही जिससे किसे लोगों के बीच वे बात हुई है वा पहुच रहा है किसी पर काई कोई प्रतिकरिया नहीं दी जारी कोई पड़ी ने की जा रही है तो वाकर यह एक नाराज़्गी बनती भी है और शाहिन बाक के प्रदर्शन कारी इस बार से खासा घपा नजर आ रहा है जिसकी वज़े से वो नहीं अपना प्रदर्शन रोकन कोई नेता उनके बीच नहीं पहुंसता है जिससे खास नाराज़गी देखने को मिली और इनी सब के बीच देखने को मिला जिसकी वज़े से दिल्ली कुलस को दिल्ली सरकार को केंटर सरकार को नोटिस चारी किया गया उसे कारवाई के लिए कुछा गया क्या क्या क्यों नह सामने आ राइ यहां तो इस सुप्रीम कोर्ड ने दखल दिया तो इस के ऑल मिश हमम बार के लिए जिस अरे से आदेशी गिए 세 प्रदर्शन करने की नियम होते हैं, आप इस तरीके से प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं, आप उन जगह को प्रदर्शन नहीं कर सकते हैं, जहां से आम जल लोगों का आना जाना होता है, और उसमें लोगों को परिशानी होती है, आप लोगों को परिशान नहीं कर सकते हैं, तो Firm İs είναι लिज़ इससे देटे किला गरलता है , लिज़ लिच चया कर बात करें इस मामली को पूर्री कोट सुप्रेम कोट चुपे को और सब्सक्राइब का फैसला है सुप्रेइम कोई और छाती कानी तो एक सब्सक्राह एक फैसला ही उन्हें इसके लिए हड़ आपके हर्मान और की गई बातों को सुप्रीम कोर्ट पहुंचा दूगा। मैं सरकार का आदमी नहीं हूं। इसले कोई फैसला लेने करकार मुझे नहीं। कि अब बातों कि आदमी नहीं दूदर बनी तरह कि अपना काम कर रहें। नहीं साधना राम चिंडर ने कहा है कि एक तरफ की डूड़ को लेकर मैं अभी भी असमनजस में हूं। यहीं नहीं वेकलतिक मार्ग भी तक पुलिस नहीं तलाशी है। प्रदर्शक कायों से कहना चाहती हूं कि बात चीज से हल निकारा चाहिए हम यहां यह बातों को सुप्रेम कोड बताएंगे जिसके बाद वही सुप्रीम नेड़ा लेगी तो इस बीच आपको बता दे कि शाहिन बात को लेकर जो रोड जाम करने की बात सामने आ रही थी तो प्रदर्शक कायों का भी कहना था कि जो दूसरी रोड फूली जा सकती है उसे दूसरी रोड को दिल्नी पुलिस ने बेवज़बंद का रखा यही बात सामना राम चंद्रा ने भी कहा है जो वार्ताकार के लिए निक्त की गई है उन्होंने भी यही बात बोली है तो ऐसे म कहीं न कहीं एक देखने को भी मिल रहा है कि शाहीं बात की प्रदर्शनकारी जो है उन्हें भी किसी तरीके से एक असंतोष मिल रहा है क्योंकि ना तो कि इंद्र सरकार ने जवाब दे रही है वही जब उन पर रोड जाम करने की जब बात कही जाती है जवारूम लगा जात के लिए को स्थान को छोड़ दे प्रदोशन के लिए तो वहीं आपको है क久 जोड़ए क्याय। उन्होंने साथ तोपक का है कि प्रदर्शन कारें में का है कि वो मीडिया के सामने ही बात चीत करेंगे उनका कहना है कि अगर वारताकार मीडिया को बाहर जाने के लिए कहते हैं तो फिर उनकी कोई बात चीत नहीं होगी जिसके बाहर शुक्रवार को उनके सामने बात लिकी है लेकिन उसके बाद ही कोई हल नहीं निकला है तो कुल मिला कर देखा जाए शाहीन भार के मामले में अब नजर आ रहा है कि शायद इस पर बड़ा फैस्टा पह, सुप्रीम कोट ही ले सकते है और कोई कारण नजर नहीं आ रहा है या तो केज सरकार को इसमें दखल करना पड़ेगा उन्हें अपनी चुपी तोड़नी पड़ेगी और प्रदर्जन कारियों से बात कुल करनी पड़ेगी लेकिन अगर केज सरकार नहीं जवाब देता है तो शैद सुप्रीम कोट को ही फेसलाए शाहीन बार के मामने में लेना जैसा के नाम है सुन भड़ तो वहाँ पर 3000 रण 선े का भंडार मिरा है वही जल्द ही सोने के ब्लॉको की दिनामी करने का भी आदेश दिया गया है उत्तर प्रदेश में सोने का एक बड़ा भंडार मिला है सोनभादी की पहाडियों में तीन हजार रन सोने का भंडार मिला है इससे पहले भी अगर आपको यादो तो उत्तर प्रदेश में सोने के भंडार की खजाने की बात कही गई थी जिसके बाद काफी भीड जमा हो गई थी, काफी मशक्कत की गई थी उसे खजाने को निकालने के लिए ऐसे कई बार खबरे सामने आ चुकी है उत्तरप्रदेश के तमाम जिरों से वही इस बार आई है सोनबदी के पहाड़ियों में 3000 सोने का भंदा मिला है और इसकी पुस्टी भी हो चुकी है और अब निलामी की प्रक्रिया के लिए काम शुलू कर दिया गया है चल्दी सोने के ब्लॉकों की निलामी कर दी जाएगी इसके लिए सरकार के उसे साथ सदस्ती टीम गठित कर दी गई है वही आपको बताते चलेगी 2005 से ही यहां पर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के टीमें अध्यां करके सोनबदी में सोना होने के बारे हैं बताया था और इस बात की पुस्टी भी 2012 में हुई सोनबदी की पहाडियों में सोना हो जुद है हलाकि इस पर अब तक काम शुरू नहीं हुआ था लेकिन अभर प्रदेश सस्तरका ने तेजी दिखाते हुए सोने के ब्लॉप के आवंचर के संबंध में प्रक्रिया शुरू कर दी है सोनबदी के कौन थाना शेत्र के हर्दी गाओं में और दुब्धी दैसल के ममली गाओं के सोन पहाडी में सोने का एक बड़ा भंडाल मिला है और इसकी पुस्टी भी हो चुकी है हर्दी शेत्र में 646.15 किलो सोने का भंडाल मिला है और वही अब यूरेनियम की तलाश शुरू कर दी गई है क्योंकि सोने का भंडाल मिला है तीन हजार टन सोने का भंडाल मिला है तो अब यूरेनियम की तलाश भी शूरू कर दी गई है सोन भदर जिले के खने जर्दकारी की किरोई ने बताया है कि जिले में यूरेमियम का भी भंडार होने की सम्हावना है जिसकी तलाश में केंद्री और अनिट्री में लगी हुई है जिस तरीके से उत्रप्रदेश के पहले भी छीज़ीर के सामने शावने मिलने की पुस्ट्री हो गई है तो ये वाकई करने का इसार तक सिद्ध होता है जिसे कर से सोन भद्र में मिला है ती हजाद रंग सोने के भंडार की पुस्टी हो चुकी है और अब इसकी निलामी होगी तो जिस तरीके से ये ख़बर सामने आई है सोन भद्र से तो अब प्रदेश सरकार जहां अभी तक सरकार भी कभी नजर आ रहा है तो इसी पदर हम आगे भी अपनी चर्चा जारी रखेंगे यहां रुकेंगे एक छोड़े से बेखेंगे और यह प्रूजब क्छी मरिश घरे से रखेंगे निजर के करेंगे फ 10 Minnie & fragy Yay No Yes Sorry No Yes Yes No you just only have to place right person at right place and yes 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 so what you are waiting for please log in www.sanskarwedding.com and for further queries please call GST reform से लेकर cashless economy तक stock market के उतार चढ़ाब से लेकर अर्थ व्यवस्ता की बदलती चाल तक business से जुड़ी हर छोटी बड़ी ख़वर मिलेगी आपको यहाँ stock exchange सिर्फ A.V.T.ार्डिस पर अटक से लेकर कटक तर कटक से लेकर कन्या कुमारी तर नहीं छुटेगी एक भी खबर वो चाहे कश्मीर की हो या फिर कोलकाता की खेल के मैदान से सियासत के दंगल दंग हर स्टेट से आपको कराएंगे रूब रूब स्टेट 29 में स्टेट 29 मतलब चप्पे चप्पे पर हमारी नज़र सिर्फ एबी स्टार न्यूज पर एबी स्टार न्यूज हर वक आपके साथ बहतरीन हो अगर खाना तो क्यों रहे कोई बहाना वेंजन जो परोसेंगे हम उसकी बात में रहेगा दम रेस्टरेंट का हिसाब हुआ पुराना हम बताएंगे खाने का ने अठिकाना देखे फूडिस्तान है हिंदुस्तान सिर्फ एबी स्टार न्यूज पर चेकनोलजी में किसकी रव्तार के दुए में है बात मोबाइल वर्ड में कौन जमा रहा है धाक हम रखेंगे पूरा जेट ट्रेंडिंग स्टॉक अन्बॉक्सिंग से लेकर आटो पर रहें का हमारा पूरा अपडेट सिर्फ एबी चार्लीज पर काशी की लहरों से लेकर ताश के दिदारता सत्ता की गल्यारों से लेकर चंता की आवास्ता यूपी की हर छोटी और बड़ी खबार वो चाहे जरायम की दुनिया की हुदी याहू खेल के मैदान की यूपी की हर खबर से कराएंगे आपको रूबरू यूपी 75 में सिर्फ और सिर्फ एबी स्टार्ट निउस पर येस नो येस सारी नो येस येस नो येस आपको प्लेस राइक पर्सन अट राइक प्लेस येस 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 बिटू को सौनया मिलगई रोमू को मूली और बंठी को पली सो, what you are waiting for? Please log in www.sanskarwedding.com and for further queries please call में के बास स्वागत है आपका हम बात कर रहे हैं उन खबरों की जो मीडिया में सुर्क्यों पाल है और इसके साथ ही साथ वो खबरे जिन पर हमारी नजर बनी रहेगी पुले दिन है तो वही अब जो सबसे बड़ा मुद्ध्ण है वो है मिर्भीया केस पे जो आरूपियों को फासे के सजा देनी है इसको लेकर जिसरी के से फासी तीन बार चाली जा चुकी है फासी का दिन तारीक तैन हो जाती है उसके बार बिटाल दी जाती है लेकिन अब तीम मार्च का जो दिन तैय किया गया है अब कही न कही न आरूपे को चारों दोश्यों को अब एक डर सताने लगा है और इनके अगर केदी कि अगर मांसिक एस्थाए चीक नहीं होती है या फिर उसे अगर कोई गंभी बिमारी हो जाती है तो जिस्वेसे ज्स खाएंकि भी सुपष्ट जिसके सी मेडिकल चेकप के चारो दो पूर यह तरना से सबस्त हैं वही जिससरी के से एका फासी की सजा का एलान हो गया है वो डर एक उनके अंदर देखने को मिल रहा है लिकेन वह लोग स्वास्त है लेकिन इनमें से विनर ने अपने आपको बचाने की पूरी कोशिश की और इसी कोशिश में ही उसने अपना स्थर दिवार पठका था वही है कि अपने अपनीं को चुछ की पहंचा के अफासी की सजा की चालने के लिए इसने किया है लेकिन इस पर भी साथ हो गया है कि अबको दो ही शर्ते होती है जब अब रिप्रिय की सजा ना मिले यह तो गंबीर ब्रेमारी और यह मांसिक रूप's से असवासे लेकिन सब्सक रहे अई टी हिंगा और यह लिए बंचनी अबmeterimiento कुर कुंकि मार कि अनुर सब्सक्राइन मिनस के लिए उने समय लिए लियर उसके व्यवार में किसी प्रकार का बद्लाम नजर नहीं आया है। जेल में भी वह सामान रूप से उसकी जो एक्टिविटी ते वह सामान नजर आया है। तो पुल्मिला कर दिखा जाए तो उसने एक जूट बोला था पुद को बचाने के लिए। लेकिन इस जूट में वह फुद ही फस गया है क्योंकि अब शायदी यह फासी टाल नहीं पाएगी। जिस तरह के से दो बार टाली जा चुकी है लेकिन अब शायद नहीं टाली जाएगी। निवह के दोशी विनया के द्वारा फासी टालने के लिए खुद को खायर करने और अपने आपको मान से को उपसे विमान साबित करने की कोशिश में अपनी मा को तिहार जिल प्रशासन के कर्मचार्यों को भी ना पहचान पाने कि उसने बात जो कहीं थी जूटी थावित हो कर पुद को खायल करने के कोशिश करने के बाद विनया की मुलाकात सोंवाल को उसकी मान से हुई थी इस मुलाकात में मुसामा ने नजर आ रहा था तीन मार्च सुमें छे वजे फासी देने के लिए नया जैस वारेंट जारी होने के बाद निवह के चारो दोश्यों ने से करिये तरह दने के हदखकंडे अपनाने शुरू कर दिये थे वही सोला फरवरी को चारों दौष्यों मेंसे एक विन्य कमार शलमाने अपना सव्ह दिवार पर माढ़िया था उससे अपने वकील एकिसंग के जरी दिल्ली की पचैरा थी हाउस अदालत में याजकर दायर कर पर पूरी नज़र रखी जा रहे हैं इन आरोपियों के उपर कि कहीं ये लोग को खुद को चोट ना पहुंचाए इसके लिए चाल दोस्यों की काउंसिलिंग भी कराई जा रही है वही अपको बताते चाहिए कि सोशल मीडिया पर लोगों ने भी कहा है कि आखिर न्याय मिल पर लिए जारे है क्योंकि साथ साल का एक लंबा इंतजार किया था नेधाय के इन्हें चार दरिंदों पो फॉसी पर लटकाने के लिए डेध वारेंड भी जारे हुआ फासी की इतारीक का भी अलान गवा लेकिन दोबार टलने के बाद जिस तरही के से इन्हें चारों आरो कि दिया के साथ नैग धिया जारा है क्योंकि इनको जब सब्सक्रिण विक पर एक लिक तो प्रीमार कर लिए को सब्सक्रिण की पास्फोर कर लिए लेकिन आचे सारी विकल्प आज़ कर ली इन्हें रहा हैं आपने रास्ता नहीं बचा है वर्ष 2012 में दिल्ली में हुए संसरी खेज निर्भया स्तामोही बलागकार और हत्याकार मामरी की चारों दोश्यों के लिए जारी किये गए नए फार्सी के फर्मान के अगसार तीमार्च को सुबह छे बजे तेहार जेर में फार्सी पर लटकाए जाएगा आदेश के बाद सोशन इडिया पर लोगों ने कहा है कि देश की बेटी को आखिरकार नियाय मिल गया है वही अपकुता दी कि जिसरा से एक बाफार्सी टल गई थी तो निर्भया की मा ने के इन सरकार से भी काफी नाराज़गी व्यक्त की थी तो उने कहा था कि इतना देर ल वक्त लिया लेकिन वक्त के बाद ही अब नयाय भी मिलने वाला है देश की बेटी को अब नयाय मिलने वाला है देश से ही नहीं विदेश से भी प्रतिक्रिया आया थी निर्भया कार्ण जिसने देश ही नहीं पुरे विदेश को भी जग जूट गया था इस तरीके का एक ज जगन ने अपराध किया गया था उससे पूरे देश से भी प्रतिक्रिया आये थी निर्बयकान के दूश्यों को फासी की सजा का सोचल मीजिया पर भी स्वागत हुआ फैसले आने के कुछ समय बाद ही जुचर पर हैस्टेंग दुनिया भर में ट्रेंड करने लगा वही गूगल और फेस्बुक पर भी लोगो की प्रतिक्रियाओं ने इसे टॉप टेंड में शामिल लगा हाला कि इस मामने पर सोचल मीजिया पर एक बड़े तबके ने नावाले मरी सजा कम समय में दि जाती है तो उसकी वाकई सिलाहना की जाती है हमारे देश में रचे में रेड़के आरोप के लिए इस तरिकी कि सजा कर प्रावधान क्यों नहीं हैं कम समय में उन्हें सजा क्यों नहीं दी जाती हैं लंब समय तक मामले खिष्ते रहتे हैं कारवा innov कर चलती रहती है, कारूनी प्रक्रिया लंबा लेता है और इसन सब के बार बाता है, पीडता नहीं तक पहुच पाती है, तो ऐसे में एक बहुत लंबी प्रक्रिया के बाद, साथ साल के लंबे इंतजार के बाद, ना सिर्फ निर्विया की मा, बलिकी पूरा देश इस दिर का इंतजार कर रहा था कि आखिर कब इने चार दरिंदों को फासी पर लटकाए जाएगा, तो कुल मिलाकर दिखा जाया है, तो अब 3 मार्च का इंतजार है कि 3 मार्च को इंचार दरिंदों को फासी पर लटका दिया जाएगा, जिससे कि देश में ये जो आरोपी है और ये जो एक दूशित मांसिक्ता जो पना पड़ाई है, जो समाज के लिए एक जहर बन चुके हैं और जहर भोल गए हैं देश मे इन लोगों के लिए बहुत बड़ा सबक, बहुत बड़ी सीख मिल जाए कि अगर आप इस तरीकी के अपराद करते हैं तो बच कर नहीं जा पाएंगे, क्योंकि कहीं ने कहीं प्रुशासन की हिला हवाली होती है, या शायदर परिवार में भी एक सोच कि कह सकते हैं, एक साम परिवार में जाए कि असपरे इत्रा सेशिय न ममें वहाया होता है, एक साथ साल फारनी मिल्भार में इतनली एक सुझ को फ़ tटा कहार कर पेड़ता उनका परिवार हार मान देता है और छोड़ देता है आज ही छोड़ देता है कि उन्हें कभी नाय मिल पाया ता लेकिन यह हमारे देश में एक कानून की नाय की एक बहुत बड़ी जीख होगी जब देखा कि यह चारों दरिंदे फॉंसी पर लटक जाएगे तो गुड मॉलिं भारत में आज के लिए बस अतना ही मुझे देजे जाज़त नमस्कार